मैं इसक्त बैंगलोर सोमेश्वर मंदिर में हूँ क्या आपको थोड़ा सा भी लग रहा है कि आप मंदिर में है यह देखें यह यह आवाज यहां से आ रही है कौन इनको जमीन देता है कैसे प्लाट आवंटित होते हैं पंदरा सौ साल पुराना मंदिर ही है और यह पंदरा साल भी नहीं हुआ है जुमा जुमा अभी मंगल आरती का वक्त है यहां पर आरती के लिए आये हुए थे और देखिए सब कुछ से कलूरिजम के नाम के भाईचारा के नाम के क्या सिर्फ हम हिंदू ही भाईचारा निवाते रहें और बदले में क्या मिलता हमें यह करकाश अवाज क्या सरकार को कोई पूछेगा कि इसाहियों को चर्च बनाने के लिए और मुसल्मानों को मस्जिद बनाने के लिए इनकी मन्चाही जगा कैसे मिल जाती है सोमेशनर मंदिर 1500 साल से बैंगलोर के बीचों बीच है बिलकुल रोड के उस तरफ एक मस्जिद बना दी गई कैसे इतना मंचाही जगा पर इनको मिल जाता है देख लीजे यह इतने पौरानिक महत्व का जगा और अगर कोई शिवाले ने आता है शिव की उपासना करने के लिए और उसे यह सुनाई दे कैसा लगेगा